मेरा नाम अंकुश राजहंस है। मैं एक पत्थर व्यवसायी हूँ जो कि साहेबगंज निवासी हूँ। कुछ दिन पहले मेरा और राम हरीश निराला जी का एक ऑडियो वायरल हुआ था, जिसके बाद से साहेबगंज पुलिस मुझे बहुत प्रताड़ित कर रही है। मैंने बच्चू यादव, दाहू यादव और पागल यादव के खिलाफ दो मुकदमे दायर किए थे। उन पे तो इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की और मैंने ज... और एक के बाद एक अलग अलग अपराध ये मेरे साथ करते रहे। लास्ट में इन्होंने मेरा केस लेना बंद कर दिया, तो मैंने एक कंप्लेंट केस कोर्ट में किया। उस कंप्लेंट को उस कंप्लेंट केस का कॉपी थाना प्रभारी को तीन अप्रैल को मिल चुका है, लेकिन अभी तक उसका उसको संज्ञान में लेके एफ I R launch नहीं हुई है। मैं बार बार थाना का चक्कर लगाने लगा तो थाना प्रभारी पंकज मिश्रा और सारे ये गैंग जो है, दाहू यादव और आपका पागल यादव, ये लोग सब मिल के मेरे ऊपर एक फॉल्स एफ I R किया कि मैंने अपने ही जमीन पे अपना ही बैरियर, अपना ही घर तोड़ दिया। उस केस में यही जिक्र है और इसी केस को मुद्दा बना के इस ऑडियो को वायरल होने के बाद से मुझे पुलिस और गुंडे परेशान कर रहे हैं। डी जी पी साहब इसका संज्ञान ले, क्योंकि अगर ऐसी स्थिति बनी रहेगी तो साहेबगंज में व्यापारी व्यापार नहीं कर पाएंगे और हमें jharkhand प्रदेश छोड़ना होगा। हमने बहुत ही हिम्मत के साथ हेमंत सरकार को मिलजुल के बनाया है। एक नारा था, हेमंत है तो हिम्मत है, लेकिन इस हिम्मत को टूटने ना दे। डी जी पी साहब, इसमें आपका बहुत ही बड़ा रोल है, क्योंकि आप पुलिस के कप्तान हैं jharkhand के। और हेमंत सोरेन जी से भी मेरी दरख्वास्त है कि जो हिम्मत आपने बनाया था उसे टूटने ना दे। और उस हिम्मत को बनाने में jharkhand राज्य के एक एक जनता का हाथ था, लेकिन वह टूटती दिख रही है। कृपया इस मामले को संज्ञान में ले। पंकज मिश्रा जी पुलिस को एफ I R नहीं लेने देते हैं। पंकज मिश्रा जी एफ I R लेने के बाद भी पुलिस को इंस्ट्रक्शन देते हैं कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। एस पी साहब साहेबगंज में एक टंगे हुए कपड़े के रूप में बैठे हुए हैं, जैसे कोई कपड़े को खूंटी पे टांग देता है, उनका कोई रोल नहीं है। कृपया इस कानूनी व्यवस्था को सुधारें, वरना जनता त्राहिमान हो रही है, लोगों का जमीन हड़पा जा रहा है, गरीब के लिए बहुत ही दुखदायी परिस्थिति बन गई है। आपके ही विधायक लोबिन हेम्ब्रोम ने इसी मुद्दा को उठाया था, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। कृपया कार्रवाई करें, वरना लोग बहुत ही कष्ट में हैं और यह कष्ट सरकार, जनता, राज्य किसी के हित में नहीं है। धन्यवाद।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।